हम तो खुद ही उस क्लब में रहे हैं, CBI क्लब में। अच्छा, हमें तो कितना डराया गया है कि नदी के किनारे अगर जाओगे तो CBI हो जाएगी, तो हम तो गए नहीं नदी के किनारे। हाँ जी, ये जो बात हम लोग कहते थे याद कीजिए, और मैं आज भी कहता हूं आपसे, किसी भी सरकार को, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को इंस्टीट्यूशन से खिलवाड़ नहीं करनी चाहिए। आप इंस्टीट्यूशन से खिलवाड़ करेंगे तो भरोसा किस पे जनता करे? सोचिए, हम CBI में कभी फंस जाते तो हम किसको मुंह दिखाते अपना? किसने CBI की थी हमारे ऊपर? देश के तमाम नेताओं पे CBI किसने की है? तो इसलिए इंस्टीट्यूशन पे कोई भी सरकार हो, अब ये मत समझना कि हम बीजेपी के पक्ष में बोल रहे हैं। हमें तो डराया गया कि अगर गए नदी के किनारे तो समझ लो CBI हो जाएगी, एक्सप्रेसवे पे अगर साइकिल चला दी तो CBI हो जाएगी आप पर, जेपीएनआईसी पे हेलीकॉप्टर उतर गया। सोचिए आप, सुना है कि चाइनीज लाइट जो लगी थी उसमें भी घोटाला कर दिया है। अब हम ये भी मांग नहीं कर सकते कि उसकी CBI जांच हो, अब तो कोई और जांच हो तो ज्यादा अच्छा है, वो समाजवादी जांच ही उसको ठीक कर सकती है। कि सुप्रीम कोर्ट में फैसला आना है और माननीय सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा कि क्या आगे की दिशा होगी। लेकिन सरकारों ने CBI का गलत इस्तेमाल किया है, सरकारों ने CBI से बहुत सारे लोगों को डराने का काम किया है।
uttar pradesh की हर खबर अपने मोबाइल पर पाने के लिए आप यूट्यूब पर जाकर UP Tak official को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमें फेसबुक पर लाइक भी कर सकते हैं और Twitter पर फॉलो भी।